नमस्कार साथियों, और एक बार आपका पुनः स्वागत है मेरे YouTube channel NTA NET SLET political science में। आज जिस विचारक का हम अध्ययन करने वाले हैं वह ईसाई जगत का एक महान सेंट हुआ है और उसने ईसाई धर्म को, जबकि वो अपने प्रारंभिक काल में ही कहीं ना कहीं बड़ी समस्याओं का सामना कर रहा था, उस समय उसके उद्धार में एक अहम भूमिका निभाई थी। ऐसे विचारक का आज हम अध्ययन करने वाले हैं और जिसने रोमन साम्राज्य के पतन का कारण ईसाई धर्म को माना जा रहा था कि लोगों ने ईसाई धर्म को अपनाया, इस कारण रोमन साम्राज्य का पतन हुआ। तो ऐसे आक्षेप जो ईसाई धर्म पर लग रहे थे उस समय उन आक्षेपों से ईसाई धर्म की क्या की रक्षा की। इसके अतिरिक्त जो पैतृक रूप से ईसाई न होते हुए भी ईसाई धर्म का इतना महान प्रचारक बना, ऐसे विद्वान ईसाई प्रचारक का आज हम अध्ययन करेंगे और इनका नाम है संत अगस्टाइन, या इन्हें सेंट ऑगस्टाइन ऑफ हिप्पो भी कहा जाता है, क्योंकि ये हिप्पो में बिशप के पद पर थे, इसलिए इन्हें सेंट ऑगस्टाइन ऑफ हिप्पो भी कहा जाता है। तो सबसे पहले इनके जीवन काल को देखेंगे। जो सेंट अगस्टाइन है, इनका जन्म तीन सौ चौवन ईस्वी में टेगेस्टा अल्जीरिया में हुआ था। अल्जीरिया जो आप जानते हैं कि उत्तरी अफ्रीका के आसपास, उत्तरी अफ्रीका में पड़ता है, वहाँ इनका जन्म हुआ था। और इस जो सेंट अगस्टाइन है, इन्हें लैटिन चर्च पिताओं के समुदाय का महानतम विचारक माना जाता है। जो इनके पिता थे वो गैर ईसाई थे और माता ईसाई थी। और इन्होंने क्या है, संत एम्ब्रोज के प्रभाव में आकर ईसाई धर्म को अपना लिया था और ईसाई धर्म का प्रचार ही ये अपने मृत्यु तक फिर करते रहे। और माना जाता है कि वह यानी कि सेंट ऑगस्टाइन विश्व इतिहास के सबसे अधिक संकटमयी चरण में इन्होंने अपने जीवन व्यतीत किया।
जब मानव सभ्यता तथा कैथोलिक मत दोनों का क्या है, अंत दिखाई पड़ रहा था। मैंने आपको बताया कि ईसाई समुदाय अपने प्रारंभिक समय में ही, क्योंकि ईसाई जो धर्म है उसका प्रारंभ एक ईस्वी से माना जाता है, तो 300 वर्ष कुछ बड़े नहीं होते, तो अपने प्रारंभिक समय में ही जो ईसाई धर्म का कैथोलिक मत है वो अपने अंत की ओर दिखाई पड़ रहा था। उस समय उन्होंने इसकी अपनी पुस्तक टू सिटीज़ ऑफ गॉड से क्या है, बचाव करने का प्रयास किया। और उसी समय 410 ईस्वी में जर्मनी के बर्बर कबीलों के हाथों महान रोमराज्य, रोमन साम्राज्य का क्या है, विनाश हो गया था। और यह एक बहुत बड़ी घटना थी जिसका कारण क्या है, ईसाई धर्मांतरण में प्रचारित किया गया कि ईसाई धर्म में लोग परिवर्तित हुए, जिस कारण रोम रोमन साम्राज्य का पतन हो रहा है। तो उन्होंने इस आक्षेप से भी क्या है, ईसाई धर्म को बचाने का प्रयास किया। और जो लोग ईसाई धर्म पर कड़ा प्रहार कर रहे थे उन्हें अपनी पुस्तक सिटी ऑफ गॉड के माध्यम से जवाब देने का इन्होंने प्रयास किया। जो ये पुस्तक है सिटी ऑफ गॉड, यह लैटिन भाषा में लिखी हुई है और इसमें इन्होंने अपने दो राज्यों के सिद्धांत को बताया है। इसके अतिरिक्त संत अगस्टाइन के जितने भी विचार मिलते हैं वो उनकी मुख्यतः इसी पुस्तक में मिलते हैं। वैसे उन्होंने 35 से अधिक पुस्तकों को लिखा है, पर उनकी जो मुख्य पुस्तक है वह यही है, सिटी ऑफ गॉड। इनकी जो माता थी उनका वह मूर्ति पूजा में विश्वास नहीं रखती थी, किंतु ईसाई धर्म थी कि को मानती थी, जबकि इनके पिता जो थे वो मूर्ति पूजा में विश्वास रखते थे। और इनकी माता का नाम, इनकी माता का नाम जो था वह मोनिका था। और जो सेंट ऑगस्टाइन थे वह बचपन से ही एक प्रतिभाशाली बालक माने जाते थे और उनकी प्रतिभा से प्रभावित होकर ही उनके पिता ने उन्हें अच्छी शिक्षा दिलाने के उद्देश्य से अच्छे विश्वविद्यालय में क्या है, एडमिशन करवाया था। उस समय कार्थेज विश्वविद्यालय जो था, कार्थेज विश्वविद्यालय क्या है, काफ़ी नामी गिनामी विश्वविद्यालय था, वहाँ उनका प्रवेश करवाया था। और 370 ईस्वी पूर्व में उन्होंने क्या है, इस कार्थेज विश्वविद्यालय में प्रवेश लिया था। और अपनी पढ़ाई पूरी करने के दौरान ही क्या है, वो सेंट अम्ब्रोस एम्ब्रोज के क्या है, प्रभाव में आ गए थे और उनको उन, अपना क्या है, गुरु स्वीकार कर लिया था। और उनको गुरु स्वीकार करने के पश्चात वो अपने जीवन पर्यंत क्या है, ईसाई धर्म का गुणगान करने में ही उन्होंने अपना संपूर्ण जीवन बिता दिया था। इसके अतिरिक्त उन्होंने क्या है, कुछ समय तक कार्थेज विश्वविद्यालय में ही अलंकार अलंकार शास्त्र भी पढ़ाया था, यानी कि नौकरी भी उन्होंने की थी कार्थेज विश्वविद्यालय में ही, और अलंकार शास्त्र को उन्होंने पढ़ाया था। किंतु तीन सौ चौरासी ईस्वी में क्या है, उन्होंने इस नौकरी को छोड़ दिया था और उसके पश्चात मिलान में अलंकार शास्त्र पढ़ाया। और यहाँ मिलान में ही क्या है, उनका सेंट अम्ब्रोज से, सेंट जो अम्ब्रोज थे उनसे उनका संपर्क हुआ था। और उसके पश्चात तीन सौ सत्तासी ईस्वी पूर्व में, सॉरी ईस्वी पूर्व नहीं है, तीन सौ सतासी ईस्वी में उन्होंने ईसाई धर्म को क्या है, ग्रहण कर लिया था। ईसाई धर्म के संपर्क में आने के पश्चात एक क्रियाशील और सच्चा ईसाई बनकर उन्होंने क्या है, अपने जीवन पर्यंत ईसाई धर्म का क्या किया, प्रचार किया। और तीन सौ अट्ठासी ईस्वी में वह अफ्रीका से जब वापस लौटकर हिप्पो पहुंचे तो उन्हें हिप्पो का क्या है, बिशप बना दिया गया। और तीन सौ अट्ठासी ईस्वी से और 430 ईस्वी अपनी मृत्यु तक क्या है, उन्होंने इस बिशप पद पर क्या है, आजीवन वो सुशोभित रहे। और 430 ईस्वी में वांडाल नामक एक बर्बर जाति द्वारा हिप्पो नगर पर जब आक्रमण किया गया था तो उस आक्रमण में क्या है, इनकी मृत्यु हो गई थी। संत अगस्टाइन ने, जैसा मैंने पहले बताया कि सैंतीस से अधिक पुस्तकें लिखी है, पर जो उनकी जो मुख्य पुस्तक है वह द सिटी ऑफ गॉड है, यानी कि ईश्वर की नगरी। और इस पुस्तक में 22 खंड हैं।
इस पुस्तक को उन्होंने 413 ईस्वी में लिखना शुरू किया था और 426 ईस्वी में लगभग 13 वर्षों में क्या है, इस पुस्तक को पूरा पूरा कर पाए थे वो। इसके जो शुरू के 10 खंड हैं उनमें जो प्रात्यों के अपेक्षापूर्ण आक्रमण है उनसे ईसाई धर्म की उन्होंने रक्षा की है, यानी कि जो आक्षेप ईसाई धर्म पर लगाए गए हैं उनसे उनकी रक्षा की है। और अंत के जो 12 खंड हैं, कुल 22 खंड हैं, तो अंत के जो 12 खंड हैं उसमें ईश्वर की निगरी, ईश्वर की जो नगरी है उसके निर्माण की रूपरेखा का उन्होंने वर्णन किया है कि ईश्वर के नगर का निर्माण कैसे होता है। इस पुस्तक में सेंट ऑगस्टाइन ने यह भी बताया है कि यद्यपि ईसाई धर्म रोम के पतन को नहीं रोक सका, परंतु उसने ही क्या है, रोम के पतन से जो दुख और परेशानियां जनता को मिली है उनसे छुटकारा दिलाने का प्रयत्न किया है। उन्होंने यह भी कहा है कि रोम के पुराने देवता भी क्या हैं, रोम के संकट को नहीं बचा पाए थे, और उससे उन्होंने यह सिद्ध करने का प्रयास किया है कि अपने दो नगरों के राज्य को उन्होंने सिद्ध करने का प्रयास किया है और यह भी सिद्ध करने का प्रयास किया है कि जो भी घटना घटती है इतिहास में वह ईश्वर की इच्छा से घटती है और ईश्वर ही क्या है, उस घटना का कर्ता धर्ता होता है। हमारा या मनुष्यों का उस घटना पर किसी भी प्रकार से कोई रोकथाम नहीं हो सकती है। ईश्वर की जैसी इच्छा होगी वैसा वह करता रहेगा, मनुष्य चाह कर भी उस घटना को नहीं रोक सकता है। तो इस पुस्तक में उन्होंने ये सारी बातें बताने का प्रयास किया है। उनकी एक दूसरी पुस्तक भी है, कॉन्फिशंस, उनकी दूसरी पुस्तक है, जो कि राजनीतिक दृष्टि से क्या है, अधिक महत्वपूर्ण नहीं है। और जैसा पहले बताया कि उनके संपूर्ण विचार, जितने भी राजनीतिक विचार हैं, वह हमको द सिटी ऑफ गॉड में ही देखने को मिलते हैं। तो अब हम देखने का प्रयास करेंगे कि जो संत अगस्टाइन है, सेंट ऑगस्टाइन के जो विचार हैं उनको देखने का हम प्रयास करेंगे। उनके पहले हम इतिहास के दर्शन को देखने का देखेंगे, उसके पश्चात दो नगरों के सिद्धांत को और अंत में दासता पर जो उनके विचार हैं उसको देखने का हम प्रयास करेंगे। तो सबसे पहले आते हैं सेंट अगस्टाइन के जो इतिहास के दर्शन पर विचार हैं उस पर।
सेंट अगस्टाइन ने जो अपनी पुस्तक है सिटी ऑफ गॉड, उसके प्रारंभिक दस खंडों में इतिहास का क्या किया है, क्रमबद्ध विवेचन कर किया है और ईसाई धर्म की आलोचनाओं का प्रतिवाद किया है। जो ईसाई धर्म पर ईसाई धर्म पर जो आलोचनाएँ की जा रही थी कि ईसाई धर्म के कारण रोमन का पतन हुआ है, तो इसको उन्होंने क्या है, दैवीय इच्छा का परिणाम बताया है और ईसाई धर्म की रक्षा का प्रयास किया है। उनके अनुसार रोम का पतन एक दैवीय न्याय है जिसका प्रयोजन वास्तविक ईस यानी कि ईश्वर नगर की स्थापना के लिए मार्ग प्रशस्त करना था, जो ईश्वर व्यवस्था, नियमितता और प्रकृति के सौंदर्य का सौंदर्य का नियमन करता है। वह सांसारिक घटनाओं का भी संचालन करता है और राष्ट्रों का उत्थान और पतन इसी में सम्मिलित है। यानी कि रोम का जो पतन हुआ है, वह रोम सभ्यता का जो पतन हुआ है वह क्या है, दैवीय इच्छा का परिणाम है और इससे ही क्या है, रोम को कुछ फायदे ही होंगे, इससे रोम को कुछ नुकसान नहीं होंगे। यह घटना पर क्या है, मनुष्य इस घटना को चाहकर भी नहीं रोक सकता था, ऐसा सेंट ऑगस्टाइन ने बताने का प्रयास किया है। सेंट ऑगस्टाइन ने यह भी बताया है और उनका यह मानना है कि यह मान लेना कि रोम के पतन के लिए ईसाई धर्म उत्तरदायी है, यह क्या होगा, मूर्खतापूर्ण होगा। उन्होंने यह सिद्ध करने की कोशिश की है कि गैर ईसाई देवताओं का तिरस्कार करने के कारण रोम का पतन नहीं हुआ था। उन्होंने अन्य देवी देवताओं पर जो तिरस्कार करने का आक्षेप भी लग रहा था कि अन्य देवी देवताओं का रोम ने तिरस्कार किया इसलिए रोम का पतन हुआ, तो उससे भी क्या है, उन्होंने इनकार किया। उन्होंने माना कि यह तो क्या है, पूर्व नियोजित था, ईश्वर इच्छा का परिणाम था। यानी कि ईश्वर की ऐसी ही इच्छा थी कि रोम का पतन होना था, इसलिए क्या है, यह घटना घटी। और यह घटना इसलिए घटी ताकि पृथ्वी पर क्या है, ईश्वर का साम्राज्य कायम किया जा सके। यानी कि पृथ्वी पर भी, जैसे दो नगरों का सिद्धांत वो बताते हैं, एक ईश्वरीय नगर और एक भौतिक नगर या मानवीय नगर। तो पृथ्वी पर भी, मानवीय नगर पर भी ईश्वरीय सत्ता को स्थापित किया जा सके, इसलिए क्या है, रोम साम्राज्य का पतन हुआ, ऐसा उनका मानना था।
क्योंकि जो भौतिक साम्राज्य है उस पर क्या है, बहुत सारी बुराइयाँ आ गई थी और इन बुराइयों के समाप्त करने के लिए यह पतन आवश्यक था। इस पतन के पश्चात ही क्या है, इस पृथ्वी पर या इस जगत में भी क्या है, ईश्वरीय नगर की स्थापना की जा सकेगी। तो ऐसा उन्होंने बताने का प्रयास किया। इसके अतिरिक्त उन्होंने यह भी माना कि जब यहाँ दैवीय सत्ता स्थापित होगी या ईसाई धर्म का स्थापना होगी तो ईसाई धर्म में आकर ही क्या है, लोग जो ईश्वरीय नगर है उसको प्राप्त कर सकते हैं। इसलिए उन्होंने इसके लिए भी क्या है, रोम के साम्राज्य को, रोम के साम्राज्य का जो पतन हुआ है उसको सही माना है। उसके पश्चात अब हम देखने का प्रयास करेंगे इतिहास के दर्शन में मुख्यतः एक ही बिंदु है। उन्होंने इतिहास को परिभाषित करने की कोशिश की है और यह माना है कि इतिहास में जो घटनाएँ घटी है वह ईश्वर की इच्छा से घटी है, वह किसी व्यक्ति विशेष के या व्यक्ति विशेष के कार्यक्रमों से नहीं घटी है, बल्कि ईश्वर की इच्छा से घटी है। यह उनका इतिहास के दर्शन में कहने का कुल तात्पर्य है। अब उनका जो दो नगरों का सिद्धांत है वह उन्होंने अपनी पुस्तक सिटी ऑफ गॉड में खंड 11 से लेकर 22 तक इसका चित्रण किया है। इसमें वह दो नगरों का चित्रण करते हुए कहते हैं कि भौतिक नगर नष्ट होते रहते हैं, लेकिन एक स्थायी नगर भी है और वह है ईश्वर का नगर, यानी कि भौतिक नगर यानी कि जो पृथ्वी पर है, अस्तित्ववान है, और ईश्वरीय नगर जो कि आकाश में क्या है, आकाश में है। और पृथ्वी पर इसका नवीनतम और स्वर्ग स्वर्गपूर्ण भौतिक रूप क्या है, ईसाई चर्च है। यानी कि पृथ्वी पर जो ईश्वर नगर का थोड़ा सा जो भौतिक रूप है वह क्या है, ईसाई चर्च है। और सेंट ऑगस्टाइन का मानना है कि इन दोनों नगरों में दोनों नगरों में से एक जो सांसारिक नगरी है और दूसरी जो क्या है, ईश्वर की नगरी है। ईस नगरी क्या है या ईश्वर की नगरी सार्वदेशिक व सार्वकालिक है। सार्वदेशिक यानी कि सार्वदेशिक और सार्वकालिक है, यानी कि उसको हर कोई देख सकता है, और सर्वकालिक यानी कि उसका कभी क्या है, अंत नहीं होता है, वो अनंत काल तक चलती रहती है। लेकिन जो सांसारिक नगरी है वह नश्वर व अस्थायी है। नश्वर और स्थायी यानी कि उसका अंत होना है और अस्थायी हाँ, जो सांसारिक नगरी है वो क्या है? नश्वर और अस्थाई। नश्वर यानी कि उसका अंत नहीं हो सकता है, और अस्थाई क्या है? वह थोड़ा सा मिस्टेक है यहाँ पे, नश्वर व स्थायी है, यह होना चाहिए कि जो ईश्वरीय नगरी है वो नश्वर और स्थायी है, यानी कि उसका उसे अंत नहीं किया जा सकता है, वह अनंत काल तक क्या रहेगी? स्थायी रहेगी। उसके पश्चात सेंट अगस्टाइन मानव स्वभाव के दो रूप, दो रूपों का चित्रण करता है, एक है शरीर और एक है आत्मा। तो जो शरीर है उसका संबंध भौतिक नगर से है, यानी कि पृथ्वी से है, और जो आत्मा है उसका संबंध ईश्वरीय नगर यानी कि जो ईश्वर से संबंधित है उससे है, ऐसा वो मानते हैं। इसके अतिरिक्त वह यह भी मानते हैं कि जो सांसारिक नगर है उसका संबंध मनुष्य की वासनाओं से है, इसलिए यह शैतान की नगरी है, पाप की नगरी है, और पाप की नगरी होने के कारण इसका क्या है? पतन होना निश्चित है। यानी कि जो रोम की घटना घटी थी उस घटना को वह ईश्वर की इच्छा मानते हुए उसको स्पष्ट करना चाहते थे, इसलिए उन्होंने ऐसा कहा था। और वो मानते हैं कि जो ये भौतिक नगर में पाप होते हैं, इन पापों की शुरुआत क्या है? देवताओं की आज्ञाओं से शुरू होती है और बाद में ईश्वर क्या है? ईसाइयत के रूप में प्रकट होते हैं, और रोम साम्राज्य का पतन भी इस पापमय जीवन के कारण हुआ है। ईश्वरीय नगर क्या है? अविनाशी तथा स्थायी है। इस नगर में धर्मपरायण लोग रह, लोग ही रहते हैं, और इस नगरी के सभी लोग क्या हैं? ईश्वर के प्रति अपने सर्वनिष्ठ प्रेम के कारण क्या है? बंधे हुए हैं। ईश्वरीय नगरी की जो आधारशिला है वो स्वर्गीय शांति और आध्यात्मिक मुक्ति है। जिस प्रकार सांसारिक नगरी बुराई का प्रतीक है, उसी प्रकार ईश्वरीय नगरी क्या है? अच्छाई का प्रतीक है। कुल मिलाकर कहें तो जितने भी अच्छा अच्छे गुण मनुष्य के भीतर हैं उनको उन्होंने ईश्वरीय नगरी से जोड़ने का प्रयास किया है, और जितने भी बुरे गुण हैं उनको उन्होंने जो भौतिक नगरी है उससे जोड़ने का इन्होंने प्रयास किया है। और उनका मानना है कि अगर किसी व्यक्ति को ईश्वरीय नगरी का सदस्य बनना है तो उसके लिए उसको क्या है? सच्ची योग्यता के साथ क्या है? ईश्वर का अनुग्रह करना पड़ेगा।
न कि जाति, राज्य या वर्ग वर्ग के आधार पर क्या है किसी व्यक्ति को, क्योंकि उस समय यह माना जाता था कि जो गोरे हैं या जो जो गोरे हैं या जो वर्ग विशेष के लोग हैं वही क्या है ईश्वर के पास जा सकते हैं, ईश्वर उन्हीं को स्वीकार करता है। किंतु उन्होंने इस मान्यता का खंडन किया और उन्होंने क्या कहा कि ईश्वर के पास कोई भी क्या है जा सकता है, भले ही वो सच्ची आस्था से क्या है ईश्वर का अनुग्रहण करता हो, ईश्वर को स्वीकार करता हो, तो वह ईश्वर को क्या है प्यारा हो। ईश्वर को प्यारा होने का अर्थ है ईश्वर उसे उस नगरी में स्वीकार कर लेते हैं। उनका मानना है कि ईश्वरीय नगरी की सदस्यता क्या है, विशाल है, यानी कि किसी को भी वहाँ सदस्यता मिल जाती है, क्योंकि इसमें सभी देवदूत, संत तथा सद्गुणी व्यक्ति क्या है शामिल होते हैं। संत अगस्टाइन का मानना यह भी है कि दोनों ही नगरियाँ एक दूसरे के आसपास ही रहती हैं, चाहे वो ईश्वरीय नगरी हो और चाहे वो सांसारिक नगरी, ये आपस में आपस में मिलती रहती है और एक दूसरे को क्या है अतिच्छादित यानी कि ओवरलैप क्या है करती रहती हैं। और इनमें संघर्ष होने पर क्या है, अगर इन दोनों नगरियों में संघर्ष होता है तो ईश्वरीय नगरी की ही क्या है हमेशा विजय होती है। उनका मानना है कि चर्च जो है, जो ईसाई चर्च है, वह ईश्वरीय नगरी के प्रतिनिधि के रूप में क्या है सर्वोच्च वह शक्तिमान है और केवल ईश्वर के प्रति उत्तरदायी है। चर्च किसी और के प्रति यानी कि चर्च जो है राज सत्ता के प्रति भी क्या है जवाबदेह नहीं है, यानी कि राजा चर्च पर नियंत्रण नहीं कर सकता है, ऐसा उनका कहना था। ईश्वरीय नगरी का सदस्य बनने के लिए ईश्वर की कृपा अनिवार्य है और इस प्रकार संत अगस्टाइन ने क्या है स्पष्ट किया है कि सांसारिक नगरी रोम साम्राज्य के पतन का, रोम साम्राज्य के पतन के लिए क्या थी, अच्छा जो सांसारिक नगरी रोम साम्राज्य की थी वो उसका पतन क्या था, आवश्यक था, क्योंकि वह जो रोम साम्राज्य था वह ईश्वरीय नगरी का क्या हो गया था, विरोधी हो गया था, इसलिए उसका पतन होना स्वाभाविक था। उसके पश्चात उन्होंने जो ईश्वरीय नगरी है उसके दो सद्गुण बताए हैं।
ईश्वरीय नगरी के दो सद्गुण बताए हैं। संत अगस्टाइन ने ईश्वरीय नगरी के दो सद्गुणों का भी वर्णन किया है और ये दो सद्गुण क्या हैं? न्याय और शांति। यानी कि जो ईश्वरीय नगर है उसके सिर्फ और सिर्फ दो सद्गुण उन्होंने बताए हैं। पहला है न्याय और दूसरा है शांति। इंग्लिश में कहेंगे पहला जस्टिस और दूसरा पीस। उनका मानना है कि ईश्वरीय नगरी की व्यवस्था में जो आचरण है व्यक्तियों का, वो न्याय और शांति को स्थापित करने के लिए होता है। इस व्यवस्था से उत्पन्न होने वाले कर्तव्यों का पालन करना न्याय है। यानी कि ईश्वरीय नगरी में जो आपका आचरण होगा वह क्या है, उसके जो भी कर्तव्य होंगे उनका अगर आप पालन करते हैं तो वो न्याय है। पूर्ण न्याय क्या है, न तो परिवार की व्यवस्था में है और न ही राज्य की व्यवस्था में। उनका मानना है कि जो सांसारिक नगरी है वहाँ न्याय क्या है, अस्तित्व में नहीं है, न परिवार में और ना ही राज्य में। जो सांसारिक नगरी है वहाँ राज्य व परिवार में क्या है, परस्पर संघर्ष होता रहता है। इसलिए मनुष्य केवल एक के प्रति न्यायपूर्ण हो सकता है, या तो परिवार के लिए या तो राज्य के लिए। इसलिए राज्य व परिवार में न्याय क्या है, सापेक्षिक है, यानी कि रिलेटिव। अगर वो एक के साथ न्याय करता है तो दूसरे के साथ क्या हो जाएगा, अन्याय हो जाएगा। पूर्ण न्याय क्या है, इस सांसारिक जो सांसारिक जो व्यवस्था है वहाँ पूर्ण न्याय स्थापित नहीं हो सकता। संपूर्ण न्याय क्या है, एक सार्वत्रिक समाज है, यानी कि सार्वदेशिक व्यवस्था है और इस संपूर्ण न्याय को या पूर्ण न्याय को हम क्या है, केवल और केवल क्या है, ईश्वरीय समाज में पा सकते हैं। और इसका ईश्वरीय समाज का जो शासक होगा वह कौन होगा, ईश्वर होगा, ऐसा उनका मानना है। तो ये सैंट ऑगस्टाइन का दो नगरों का सिद्धांत था, जिसमें उन्होंने काफ़ी अच्छी तरीके से क्या है, जो ईश्वरीय सत्ता है उसको सिद्ध करने का प्रयास किया है और ईश्वरीय सत्ता को क्या है, कहीं ना कहीं जो मानवीय सत्ता है उससे अच्छा बताने का प्रयास किया है। तो कुल मिलाकर जो सेंट ऑगस्टाइन का दर्शन है वो क्या है, जो ईसाई धर्म है उसको कहीं ना कहीं जो शासन तंत्र है उससे ऊपर बताना, ईसाई धर्म को रोमन साम्राज्य के पतन का कारण न मानना और ईसाई धर्म को अन्य सभी धर्मों से उचित मानना, यह क्या है, सेंट ऑगस्टाइन के विचार का क्या है, सार है। अब क्योंकि समय काफ़ी हो चुका है इसलिए दासता पर विचार और दो नगरों के सिद्धांत पर जो इसका पीस वाला तत्व है इस पर हम कल चर्चा करेंगे। और अगर आपको कोई पॉइंट समझ में नहीं आ पाया है तो बताने का अवश्य प्रयास करेगा, ताकि उस पॉइंट्स को क्या है हम आपको दोबारा से कल के दिन बताया जा सके। और कल के दिन हमारा क्या है, सेंट ऑगस्टाइन के जो विचार है या सेंट ऑगस्टाइन का जो टॉपिक है वह समाप्त हो जाएगा। तो आशा है कि आपको आज का ये टॉपिक अच्छा लगा होगा और आपने इसमें आनंद लिया होगा। कल मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।